और पटना के प्रसद सर्जन और आईये में के पूर्वा देक्षर डॉक्टर साजा अनंद सिंग ने कहा कि यह देश का सौभाग है कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी तीसरी बार प्रधान मंतरी पंद की शपत लेंगे तो साथ ही उन्होंने कहा कि जिस तरह से बिहार में डबल इंजिन की सरकार है विकास के नए आयाम दिखे जाएंगे 2024 लोग सबाचुनाव की रिजल्ट पर भी उन्होंने कहा कि कुछ आसमाजिक लोग देश में धर्म एवं जाट के नाम पर राज़ुते करते हैं जो की देश के लिए कता ही उच्चत नहीं है कि बहुमत के आकड़े से जो है इंडिये 19 सीट आगे है फिर से एक बार है टिक लगाने के लिए पृधान मंतरी नरेंदर मोदी तीसरी बार हो सकता है नहीं लेंगे सपत लेंगे हमारे साथ ही निसा मुदों पर बात करने के लिए प्रसिद सर्जन एवं डॉक्टर डॉक् इस इस तरह का प्रदान मंतरी न कभी हुआ ना होने की वीद है जिस तरह से इन्होंने महनत किया इस देश के लिए देश बिलेश इस तरह कुर्ण की चर्चाएं है वैक्तोषकर नकुद करता हुआ अगड़ी पिछड़ी के रूप में बाच कर इस वार का इलेक्शन हुआ तब भी वो जादू ही आकड़ा था इंडिये ने हासिल किया क्या कहे लोग यह बहुत दुखर है खासकर बिहार यूपी के लिए जो अगड़ी पिछी करते रहा गया नहीं करना चाहिए था रहान मंत अगड़ी के अलेक्शन में भी अगड़ी पिछी लोने किया और उनको लोग वोट नहीं दिया यह बहुत दुखर है बारारणश्य के लिए बारारणश्य को उनने स्वर्ग बनाया जिस तरह से वहां लोग जाते हैं अब इंज्वाय करते हैं जिस तरह से होटल मंदिर जो जो बनाया है क्या कहा जाए उसमें पिर उनको जात पाता में भाट दिया बहुत दुखर दुखर कर दिया नाक पचाई है अब धियार को क्या सवागाती है ब्यहार को अदिन क रहेंगे कि इसे कोड़ी है कि अधिन कोड़ी जी अश्त कोट़ी से सब्सक्राइब का नद कर होगा और आगे सब्सक्राइब तो देखे यह थे डॉक्टर सहजा नंसिंग जिन्होंने साथ तोर पर क्या दिया है कि केंद्र की मोधी सरकार और बिहार की नितीश शरकार मतलब गवल इंजन की सरकार अगर रहती है बिहार में नितीश कुमार साथ रहते हैं तो विकास के नए आयाम गड़े जाएंगों बने रहें रहें रफ्तार मीडिया के साथ पटना से मैं सुधेंगुर में